हेलो वियर्ज कैसे हैं आप सब तो जिसना से आपको पता है हमाई पास ASP.NET Core 6 के लेक्चर सीरीज चल रही है तो आज किस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं और फिर उसी drop down list का data हमें database में भी insert करने की जरुवत पड़ती है ठीक है तो यह सारी चीज़े हम आज के इस लेक्चर के अंदर discuss करेंगे तो आपने make sure करना है कि इस वीडियो को end तक watch करना है तो वीडियो को start करने से पहले एक छोटी सी request कि अगर आप मेरे चैनल पर first time आयो और अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो please मेरे चैनल को subscribe कर लो इसके साथ साथ बेल का icon भी press कर लो क्यूंकि और भी बहुत सारी वीडियो इस lecture series के अंदर आने वाली है तो यह होगा तो हमारा chapter number 48 और अब हम अपना lecture स्टार्ट करते हैं तो भाई देखो creating drop-down list in ASP.NET Core 6 भाई देखो आज के lecture में हम कौन कौन सी चीज़ें cover करने वाले हैं drop-down list को लेकर सबसे पहले इसको समय लो भाई देखो मैं आपको दो तरीके से drop-down list बनाना सिखाऊंगा एक तो हम traditional तरीका यूज़ करते हैं मतलब जो पुराना तरीका है जिसके अंदर हम HTML helper को यूज़ करके drop-down list बनाते थे एक तो मैं वो तरीका आपको implement करके दिखाऊंगा और दूसरा जो हम tag helpers का concept यूज़ करते हैं क्योंकि drop-down list के लिए भी हमारे पार tag helpers मौजूद हैं तो उसको यूज़ करके किस तरह से drop-down list बनाएंगे ये भी मैं आज के इस lecture में बताऊंगा और फिर मैं आपको ये भी बताऊंगा के drop-down list के अंदर से अगर आप कोई भी value select करते हो तो उसको database में किस तरह से insert किया जाता है और आपको याद होगा हमने crud application मनाई थी code first approach को यूज़ करके भी crud application मनाई थी database first approach को यूज़ करके भी हमने crud application मनाई थी उसके अंदर हमने drop-down list का concept यूज़ नहीं किया था उसके अंदर हमने सिर्फ text boxes को यूज़ किया था लेकिन उसी crud application के अंदर आज मैं आपको ये भी सिखाऊंगा कि drop-down list को आप किस तरह से implement करते हो अपनी crud application के अंदर तो ये सारी चीज़े आज किस lecture के अंदर हम cover करने वाले हैं और देखो ये जो मैं आपको drop-down list create करना सिखाऊंगा ना इसके अंदर मैं select list का concept भी यूज़ करूँगा और इसके अंदर मैं enum का concept भी यूज़ करूँगा मतलब हर तरह से मैं आज आज आपको drop-down list complete तरीके से अच्छे से समझाऊंगा तो बगए time waste किये jump करते हैं अपने visual studio पे ठीक है visual studio पे आगे हैं और यहाँ पर मैं new project create कर लेता हूँ create a new project और यहाँ पे देखो जो हम project template use करेंगे वो यह वाला होगा asp.net core web app mbc आप यहाँ से भी select कर सकते हो recent project से या फिर आप यहाँ से select कर सकते हो मैं इसको यही से select करता हूँ ठीक है आगे चलते हैं और फिर देखो इसका में नाम यहाँ पे रख रहा हूँ DDL DDL ASP Core 6 DDL मतलब drop down list ठीक है short में लिखा है next करते हैं ठीक है .net 6 में यहाँ यहाँ उसके बाद create करते हैं इस application को यहाँ पर देखो हमार project create हो चुका है तो अब सबसे पहले चलते हैं इसके home controller के अंदर यहाँ पर दीक हो Home controller में चलते हैं ठीक है तो यहाँ पर देखो controller के अंदर कुछ action method पहले से बने वे हम यह index वाला यहाँ पर यूस करते हैं ठीक है और यहा पर देखो index.cshtml चलते हैं, home के folder के अंदर और यहां पे देखो index.cshtml, तो पही देखो, पहला जो मैं आपको तरीका बताऊंगा, वही पुराना तरीका है, जिसके अंदर हम मैं mbc5 के अंदर, जो हम मैं html helpers का concept यूज करते थे, उसी को implement करके मैं आपको यहां पे बताऊंगा, ठीक है, तो स कहता हूँ, public, enum, ठीक है, और अपने enum का नाम मैं रखता हूँ, gender, मतलब जो मैं drop down list बनाना चाह रहा हूँ, वो मैं gender से related बनाना चाह रहा हूँ, तो भाई देखो enum क्या होता है, जिसको हम full form में enumeration भी कहते है, enum हमारे पास set of constants declare करने के लिए हम यूज करते है, यह सीश value assign कर देता हूँ, 0, और फिर same इसी तरह दूसरा है हमारे पाफ female, ठीक है, इसकी में value assign कर देता हूँ, यहाँ पे 1, ठीक है, आप चाहो तो direct male और female भी यहाँ लिख सकते हो, ठीक है, तो आप इस enum को मैं आप यूज करता हूँ, कहां पे यूज करता हूँ, अपने जो index वा value में use करना है, ठीक है, top पे इसको import करते हैं, किस तरह से यहाँ पे देखो using, और फिर इस तरह से यहाँ पे मैं इसको use कर लेता हूँ, क्योंकि AC के अंदर enum है, इसको मैं यहाँ पे use करूँगा, ठीक है, फिर नीचे आजाओ, यहाँ पे अब मैं HTML helper use करता हूँ, ठीक है, HTML helper use करता हूँ, कौन सा जिसका नाम है, हमारे पर drop down list, आपको नजर आ रहा होगा, ठीक है, तो सबसे पहले इसके अंदर हम क्या करते हैं, सबसे पहले, हम इसके अंदर drop down list का name provide करेंगे, ठीक है, name में इसका क्या रख रहा हूँ, यहाँ पे gender, और उसके बाद, यहाँ पे comma द angle bracket के अंदर यहाँ पे मैं अपने enum का नाम pass कर देता हूँ, और वो क्या है gender, ठीक है, और यह basically क्या है, यह method है, तो इस तरह से इसको हम बंद कर लेते हैं, उसके बाद, यहाँ पे मैं इसका वो जो first option होता है, इसके अंदर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, select gender, ठीक है, first option इसके बाद add the rate class का attribute, और class का attribute की मदद से, जो हमारे पाँ bootstrap की class है, जिसका नाम है form control, वो मैं अपने इस drop down list के ओपर लगा रहा हूँ, ताकि इसका जो result है, वो अच्छा सा है, ठीक है, यहाँ पे आके मैं enter करता हूँ, ठीक है, तो देखो, यह चीज़े मैंने provide किये, name provide क इसके बाद optional जो यहाँ पे हमारे पाँ पहला वाला option होता है, ठीक है, वो मैंने यहाँ पर provide किया, इस तरह से मैंने bootstrap की class apply कर दी, ठीक है, तो अब इसको save करते है, और run करने से पहले यहाँ पे देखो, मैंना इसका एक label भी दे देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं इसको अब की class apply कर दी, अब इसको run करते है, और इसका result देखते है, ठीक है, तो यह देखो, आपको नजर आ रहा है, application न नो चुक है हमारी और देखो, select gender है, और यहाँ पे देखो, आपको यह नजर आ रहा है, हमारा drop down list, इसको पर मैं click करता हूँ, तो यह देखो, male और female के through generate किये थे, यहाँ पर देख रहो, male और उसकी value क्या है, 0, और फिर यहाँ पर देखो, female इसकी value क्या है, 1, भाई देखो, अगर मैं, यहाँ से अपनी यह जो values है, इनम के अंदर से, अगर मैं उसको remove कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर देखो, यह आपको नजर आ रहा हो देखो, drop down list है, अभी भी विल्कुल सही काम कर रहा है, और अगर मैं right click करता हूँ, इसके view page source में जाता हूँ, ठीक है, और अब नीचे आजाओ, अब देखो यहाँ पर, यह देखो, इसने by default भी उसकी value क्या set कर दी, 0 set कर दी, और 1 set कर दी, इसका मतलब हमने just अपने एनम के select किया, तो अगर आपने validation लगाए है, तो उस case में error आएगा, ठीक है, तो एक तो यह तरीका हो गया, जिसके अंदर आप क्या कर सकते हो, अपने एनम को use करके, क्या कर सकते हो, drop down list generate कर सकते हो, अब मैं आपको एक दूसरा तरीका बताता हूँ, ठीक है, दूसरे तरीके के अं method है, इसके अंदर मैं select list, select list item को use करके मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, अपना drop down list generate करता हूँ, ठीक है, तो देखो, यहाँ पर मैं class use करूँगा, जिसका नाम है, देखो, आपको top पे नजर आ रहा होगा, select list item, ठीक है, और इसका मैं नाम यहाँ रख देता हूँ, gender, ठीक है, new लिखना है, उसके बाद आपने यहाँ पर क्या करना है, select list item, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर आपने curly bracket देना है, ठीक है, और उसके बाद आपने यहाँ दो चीजें specify करना है, ठीक है, सबसे पहले आएगा, value, value के अंदर for example, मैं specify कर देता हूँ, one, आपके उबर depend करता ह कुछ भी कर सकते हो, और फिर यहाँ पर देखो, second चीज मैं देता हूँ, इसके text, text के अंदर यहाँ पर मैं इसको specify कर देता हूँ, mail, अचा, यहाँ पर हमें क्या करना है, देखो, यह जो हमें select list item हम बना रहे है, इसको हमें list के अंदर convert करना है, ठीक है, मतलब, list of select list हम यहा इस तरह से, और यहाँ पर देखो, यह जो मैंने value specify की है, इसको हम रखेंगे string के अंदर, ठीक है, इस तरह से, देख रहे हो, आप value यहाँ पर चाहो तो mail भी रख सकते हो, ठीक है, मैंने यहाँ पर one रखी, आप चाहो तो यहाँ पर इसकी value भी क्या रख दो, mail, ठीक है, मतल अलिए, और अब देखो, अब यह जो gender है, इसको मैं अपने index के view में pass करता हूँ, और कैसे pass करूँगा, मैं आपर use करूँगा, viewback का, ठीक है, viewback.gender, यहाँ पर मैं एक property बना रहा हूँ, और इसके अंदर यहाँ पर मैं, यह वाला जो हमारे pass, list of select list item है, इसको मैं यहाँ पर इस तरह से pass कर देता हूँ, ठीक है, और अब इसको मैं access करूँगा, कहाँ पर access करूँगा, यहाँ पर आजाओ, ठीक है, index के view में, देखो, यह वाला code है, यह वाला code अब मैं यहाँ से copy करता हूँ, और comment out करता हूँ, ctrl-k, ctrl-c, क्योंकि यह code मैं आपको provide कर दूँगा, मै नीचे दुबारा इसको paste करता हूँ, तो भई देखो, अब मैं इसके अंदर changing क्या करूँगा, देखो, changing में यहाँ पर, यह जो मैंने, html.get enum select list वाला method यहाँ पर लगाया है, इसकी जगह पर यहाँ पर देखो, मैं अपना यह view back call कर लूँगा, इसका मैंने नाम क्या र दिखाता हूँ, यहाँ पर आजाओ, run करते हैं, ठीके तो यहाँ पर देखो, अगर आप मैं इसके उपर क्लिक करूँ, drop down के उपर तो देखो, बिल्कुल सही तरह से हमारे पास यह drop down list generate हो रही है, और आप देखो, अगर मैं इसके उपर right click करके, इसका view page source आपको दिखाऊ अपना drop down list यहाँ पर generate कर सकते हो, तो भाई देखो, अभी मैंने आपको यहाँ पर जो concept समझाया, इसके अंदर मैंने वही HTML helper use किया था, जो हम मैं ASP.NET Core के पुराने versions में करते थे, या फिर हम मैं ASP.NET 5 के अंदर, MVC 5 के अंदर concept use करते थे, लेकिन भाई देखो, ASP.NET Core के अं इस लेबिल को मैं नीचे यहाँ पर paste करता हूँ, इस तरह से मैं इसको paste करता हूँ, और अब देखो, tag helper मैंने यहाँ यूज करना है, भाई देखो, मैंने आपको क्या बताया था, tag helper हमारे पास basically एक special attributes होते हैं, जो के हमें ASP.NET Core ने provide किया है, तो सबसे पहले, मैं आपे select का रख दूँगा, empty रख दूँगा, empty क्यों रख दूँगा, क्योंके देखो, यह जो option है, यह just हमें display करवाना है, user यह वाला option कभी select नहीं करेगा, क्योंके अगर यह वाला option select होगा, तो हमारे पाँ validation के through error message आना चाहिए, और अब देखो, select list के अंदर यहाँ पर देखो, मैं view bag dot gender, ठीक है, और इसके शुरू में आपने add the rate भी लगाना है, ठीक है, इस तरह से, मतलब razor syntax के through आपने यहाँ पर इस तरह से अपना view bag यहाँ पर pass करना है, यह कौन सा view bag है, जिसके अंदर यहाँ पर देखो, जिसके अंदर मैंने आपर, दो select list item मना है, एक male और एक female है, त इसके बाद options के tag के अंदर generate होंगे, ठीक है, तो मैं अब इसको save करता हूँ, इसको run करके आपको इसके result दिखाता हूँ, तो यह देखो, आपको drop down list नजर आ रहा है, इसमें data बिल्कुल सही तरह से आ रहा है, लेकिन यहाँ पर इसके ओपर मैंने bootstrap की class apply नहीं की, ठीक है, result आपको नजर आ रहा है, यह bootstrap की class इसके ओपर लग गई है, और अगर मैं इसके ओपर click करता हूँ, तो यह देखो, बिल्कुल सही तरह से हमारे पाँ result आ रहा है, और अगर इसके ओपर right click करता हूँ, और यहाँ पर आके मैं इसका view page source दिखाता हूँ, ठीक है, नीचे आ तो यह देखो, यहाँ पर बिल्कुल successful तरीके से हमारा यह जो drop down list है वो generate हो रहा है, ठीक है, personally मुझे भी यही concept पसंद है, जिसके अंदर हमने tag helpers यहाँ पर use की है न, क्योंके देखो यह उसी तरह की feeling आती है, कि जिस तरह से हम HTML के अंदर coding कर रहे हैं, और इसके अंदर मैं मैंने slack list को यहाँ पर use किया, जिसके अंदर मैंने आप यह tag helper का concept यूज किया, और फिर यहाँ पर देखो, यह जो हम HTML helper पहले use करके आते थे, उसको मैंने यहाँ पर भी आपको implement करना सिखाया, तो अब आपके उपर depend करता है, कि आप कौन सा concept यहाँ पर use करते हो, तो भाई अब देखो, अब मैं आपको यह जो drop down list का concept है, यह मैं आपको अपनी CRUD application के अंदर implement करना सिखाता हूँ, क्योंके भाई देखो, इस तरह के जो concept है, वो basically हमारे पाँ इसी तरह के, जो CRUD applications हो गए, जो insert forms हो गए, update forms हो गए, वहाँ पे हम उसको use करते है, ठीक है, तो मैं वो open करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, तो हम file पे चलते हैं, और यहाँ पे आके मैं recent projects and solutions, और देखो, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा code first ASP core 6, मतलब code first approach को use करके, जो हमने CRUD application मनाई थी, उसको मैं यहाँ पे open कर देता हूँ, इसको उपर click करते है, तो यह अदर एक और data insert करता हूँ, ठीक है, मैं create new पे जाता हूँ, तो यहाँ पर insert का form आ जाएगा, ठीक है, तो यह देखो, अभी हमारे पर यह सारे text boxes है, मतलब यहाँ पे देखो, अभी gender के अंदर भी हमारे पर text box आ रहा है, इसको मुझे convert करना है, इसको मुझे convert करना है, किसके form के अंदर भी आ पे देखो, जो gender है, वो क्या है, text box है, तो यहाँ पे भी मुझे drop down list चाहिए, ठीक है, तो वो काम में किस तरह से implement करूँगा, देखो, मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, मैं इसको stop करता हूँ, तो भई देखो, सबसे पहले मैं चलता हूँ, create वाले के ओपर, तो create के ओपर आजाओ, ठीक है, यह create का आपको view नजर आ रहा है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, अभी आपको यह input नजर आ रहा है, मतलब यह text box है, ठीक है, तो मैं इसको यहाँ से comment out करता हूँ, control K, control C, और वो जो मैंने HTML helper को use करके drop down list बनाया था ना, वो मैं पेस कर लेता हूँ अपने project में से, ठीक है, तो यह देखो, यह जो हमारे पर drop down list था ना, जिसके अंदर मैंने, अपने select list item को view bag में डाल के यहाँ पे insert किया था, तो इसको मैं यहाँ से copy करता हूँ, और इसको मैं ले जाता हूँ यहाँ यह पे, यह देखो, यह जो मैंने य मुझे छोटी सी changing करनी है, भाई देखो, जब भी आपका drop down list किसी model class की property के साथ bind होता है, तो उस case में आप यहाँ पर drop down list यूज नहीं करते है, बलके आप drop down list for का use करते हो, भाई देखो, यह जो हमारे पर drop down list है, यह हमारी कौन सी model class के साथ bind हो आब है, मैं आपको दिखा द के साथ bind होता है, तो जब भी आपका जो भी control होता है, drop down list होता है, अगर वो किसी model property के साथ bind होता है, तो आपने यहाँ पर use करना है drop down list for, लेकिन अगर model property के साथ bind नहीं हुआ, तो उस case में आपने यहाँ क्या करना है, उस case में आपने simple यहाँ पर drop down list यूज करना है, और भा model property के साथ यहां पे इस तरह से bind किया है, तो भै अब यहां पे देखो, अभी देखो यह जो viewback.gender है, इसके अंदर तो कोई भी data मौजूद नहीं है, मतला हमारे पास select list item मैंने अभी यहां पे नहीं बनाया, ठीक है, तो मैं चलता हूँ, अपने controller के अंदर, यहां पे home controller में, औ यहां पे देखो, यह वाला code, यह वाला code मैं यहां से copy करता हूँ, और copy करके मैं इसको यहां पे ले आता हूँ, यह जो हमारी CRUD application के अंदर create वाल action method है, इसके अंदर यहां पे मैं इस तरह से इसको pass कर देता हूँ, देख रहो, यह select list है, जिसके अंदर male और female के हमारे पर options ह list items हैं, उनको मैं कहां pass कर रहा हूँ, देखो, अपने viewback.gender में , और पिर यही viewback.gender, यह मैं कहां call कर रहा हूँ, हमारे ролi create में आपको आपको नज़र आ रहा होगा, यहां पे इस तरह से मैं इसको यहां पे pass कर रहा हूँ, देख रहा हूं, तो यहां पर लिए आर्र इस बताना है कि इसके अंदर किस टाइप का डेटा है ठीक है तो उसके लिए यहाँ पे मैं इसको convert करूँगा किसके अंदर select list के अंदर तो यहाँ पे देखो मैं आपे select list का यह इस तरह से यहाँ पे object पास करता हूँ अब देखो यह value और text किया है यहाँ पे देखो viewback.gender यह हमें कहां से मिल रहा है यहाँ आजो हमारे controller में यह आपको नजर आ रहा है यह है viewback.gender जिसके अंदर मैं पास किया है मतलब यह वाला list of select list items तो इसके अंदर यहाँ पे देखो value है और text है तो यह value मैंने पास किया है यहां पे यहाँ पे देखो यह value मैंने पास कर दिया यहाँ पे और यह जो हमारे पर text था यह text यह that पास कर दिया है यहाँ पे इसके 3rd argument के लिए अड़ के लिएग नगा तो मतलब जो आपका viewbag है आपने उसे select list के अंदर database से, तो वहाँ पे भी मैं कुछ इसी तरह का concept use करके आपको दिखाऊंगा, ठीक है, तो अब यहाँ पे आके मैं अपनी application run करता हूँ और इसका result आपको दिखाता हूँ यहाँ पे आजाओ, तो यह देखो मारी application run हो चुकी और मैं चलता हूँ create यहाँ पे आके मैं इसको एक दफार refresh कर लेता हूँ तो यह देखो, आपको label नज़र आ रहा है और देखो drop down के आपको क्लिक करता हूँ, तो यह देखो male और female आ रहा है आपके पास, और भाई देखो अगर मैंने क्या बताया था, अगर मैं इसको empty छोड़के यहाँ पे create के उपर click करता हूँ तो देखो, वो जो हमने required के error message लगाए थे, वो भी हमारे पर बिल्कुल सही तरह से आ रहे हैं, और भाई देखो अगर मैं इसको उपर right click करता हूँ और इसका view page source आपको दिखाता हूँ ठीक है, तो scroll करके यहाँ पे आजो, तो यह देखो, आपको result नज़रा रहा है, बिल्कुल सही तरह से हमारे पास यह काम कर रहा है, ठीक है, तो भाई देखो, एक तो यह तरीका हमने implement करना सीखा था, और भाई देखो, अब मैं आपको drop down list बनाना सीखायता न, उसको मैं यहाँ पे copy paste करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे आजो, यह देखो, यह आपको नज़रा रहा है, ठीक है, अब मैं इसको यहाँ से copy करता हूँ, ठीक है, इस पूरे code को यहाँ से ऐसी रहने देना है लेकिन यहाँ पे देखो यहाँ पे आप इसका नेम एट्रिब्यूट अटा दो ठीक है यहाँ पे आपने पास करना है ASP4 ASP4 हमने यूज करना है ताके यह वाला जो कंट्रोल है drop-down list यह हमारे model property के साथ bind हो जाए और इसका नाम क्या है यहाँ पे देखो gender यह मैंने इस तरह से pass कर दिया और यहाँ पे देखो आपको नजर आ रहा होगा class भी लगी वे bootstrap की और यही जो ASP4 है ठीक है यह इसके label के उपर भी मैं यहाँ पे लगा देता हूँ ताके यह इसके साथ bind हो जाए मतला हमारी जो select list है वो हमारे label के साथ bind हो जाए ताके जब मैं अपने label के उपर click करूँ तो हमारा यह select list क्या हो जाए active हो जाए ठीक है मतलब ASP items के अंदर data कहा से आ रहा है यहां से आ रहा है जो मैं यहाँ पे पास कर रहा हूँ देख रहे हो तो अब इसको run करते है इसका result आपको दिखाता हूँ तो देखो हमारी application अनो चुकी है create new के उपर click करता हूँ तो यह देखो यह आपको नज़र आ रहा है बिल्कुल सही तरह मारे पर drop-down आ रहा है और आप देखो empty छोड़के अगर मैं create पर click करूँ तो यहाँ पर ही बिल्कुल सही तरह से error आ रहे है और आप देखो अब मैं एक row insert करता हूँ इसके अंदर ठीक है मैं आपे कहा देता हूँ for example frame ठीक है gender मैं आपे select करता हूँ male ठीक है age मैं आपे देता हूँ 23 standard मैं आपे कहता हूँ 12 ठीक है और आप देखो जैसी create के ओपर click करूँगा तो यह data हमारे database में insert होगा और यह मैं redirect कर देगा कहाँ पर देख रहे हो हमारे index का view open होगे और यहाँ देखो frame का data यहाँ पर बिल्कुल सही तरह से display हो रहा है लेकिन भाई देखो मैंने क्या बताया था अगर मैं edit पर click करता हूँ तो edit वाला जो हमारे पर view है update वाला जो हमारे पर page है उसके अंदर यहाँ पर देखो अभी text box ही आ रहा है मुझे यहाँ पर भी क्या implement करना है drop down list तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ यहाँ पर आजाओ मैं अप्नी application को stop करता हूँ तो अब यहाँ पर देखो यह वाला जो हमारे पर code है list of select list items इसको मैं copy करता हूँ और हम चलते हैं हमारा वो जो edit का action method है उसके अंदर चलते हैं ठीक है नीचे आजाओ scroll करके यह देखो यह आपको edit नज़र आ रहा है http post है लेकिन हमें यहाँ पर paste नहीं करना हमें यहाँ पर paste करना है देख रहो जिसके अंदर यहाँ पर id पास हो रही है इस तरह से तो इसके बिल्कुल शुरू में यहाँ पर मैं इस तरह से यह पास कर देता हूँ ठीक है मतलब यहाँ पर मैंने list of select list item मनाया और इसको यहाँ पर view back के अंदर पास कर दिया ठीक है और अब मैं create वाले अपने view से यह जो code है वो मैं यह से copy करूँगा ठीक है देखो यह वाला जो code है यह मैं यह से copy करता हूँ और इसको मैं ले जाता हूँ अपने edit वाले view में ठीक है तो यहाँ पर आजाओ अब edit के अंदर यहाँ पर देखो यह जो gender के लिए text box आना इसको मैं comment out करता हूँ control K, control C और यहाँ पर आके नीचे मैं इसको इस तरह से paste कर देता हूँ और यह वाला जो label है ठीक है इसको भी मैं यहाँ से comment out कर देता हूँ क्योंके label भी मैंने यहाँ पर एक साथ यहाँ पर देखो copy किया है ठीक है तो इसका मतलब अब आपके पास update form के अंदर भी हमारे पास ही जो drop down list है यह हमें मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर आके अपनी application को run करता हूँ और चेक करते हैं कि यह सही तरह से काम कर रहा है नहीं कर रहा हमारी crud application के ठीक हो देखो application माई run हो चुकी है और आप देखो मैं यहाँ पर जाता हूँ यह जो frame वाला record है इसके आगे मैं edit के उपर click करता हूँ तो यह देखो edit का view आ रहा है और यहाँ पर देखो frame का gender क्या था male तो देखो यह male पहले से selected है और अगर मैं इसके उपर click करूँ यह अगर मैं यहाँसे भी select gender select करता हूँ और save के उपर click करता हूँ तो यहाँ पे भी हमारे पार required का error आएगा और आप देखो अगर मैं यहां से male के बजाए female select कर देता हूँ और अब save के उपर click करता हूँ तो आप result देखना तो यह देखो प्रेम का जो gender है वो क्या हो गया है female हो गया है लेकिन भई प्रेम का gender मैं दुबारा male कर देता हूँ क्योंके प्रेम हमारे पास female नहीं है तो male select करते हो और यहां पर आके save के उपर click करता हूँ तो यह देखो आप बिल्कुल सही तरह से हमारे पास यह काम कर रहा है इसके साथ साथ bell का icon भी प्रेस करना क्योंके और भी बहुत सारी वीडियो इस lecture series के अंदर आने वाली है तो इस lecture के अंदर कोई भी confusion है तो comment box से मुझे ज़रूर पुछ लेना तो मिलते इंचाला next lecture में तब तक के लिए देखते रही है मेरा channel program mentor